नमस्ते, मैं हूँ आचार्य प्रतिष्ठा। इस पूरे सप्ताह हम बात कर रहे हैं, सीख रहे हैं पवन मुक्त क्रियाओं को, जिनके द्वारा आप अपने जॉइंट्स के टॉक्सिन्स को दूर कर सकते हैं, बाहर निकाल सकते हैं, proper circulation of blood, proper circulation of oxygen पा सकते हैं, जोड़ों के दर्द से दूर रह सकते हैं। और विशेष रूप से आज हम सीखेंगे janu naman और janu chakra, यानी कि हमारे घुटनों से जुड़ी हुई क्रियाएं। बहुत सारे लोग घुटनों के दर्द से परेशान रहते हैं। Knee pain has become a very very major problem these days, और उसका कारण ये है कि हमने अपने घुटनों का प्रयोग करना बंद कर दिया। पहले हम हर काम ज़मीन पर बैठ कर के करते थे, भोजन भी ज़मीन पर बैठ कर के करते थे और मल त्याग भी ज़मीन पर बैठ कर के करते थे। अब हम भोजन भी कुर्सी पर बैठ कर के करते हैं और मल त्याग भी कमोड पर बैठ कर के करते हैं। पहले हम कपड़े बैठ धोने का काम ज़मीन पर बैठ कर के करते थे, यहाँ तक कि खाना पकाने का कार्य भी ज़मीन पर बैठ कर के होता था। और हमारे घरों में जो बैठक हुआ करती थी वो भी ज़मीन पर होती थी, हम ज़मीन पर बैठते थे। अब स्थिति ये हो गई है कि अगर किसी को कह दो कि भाई आप ज़मीन पर बैठ जाएं तो लोग ऐसे बैठते हैं, लिटरली ऐसे बैठते हैं, और ऐसा लगता है जैसे हवाई जहाज़ लेकर के उड़ने वाले हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। जब हम बैठते हैं तो हमारे दोनों घुटने ज़मीन पर लगने चाहिए, जंघाएँ ज़मीन पर लगनी चाहिए, हिप बोन्स पर हमें बैठना चाहिए, रीढ़ हमारी सीधी होनी चाहिए, ऐसा हमारा पोस्चर होना चाहिए। बट अनफॉर्चुनेटली घुटनों का काम जब हमने बंद कर दिया तो घुटनों ने भी आपका साथ देना बंद कर दिया और फिर हम परेशान होते हैं कि घुटनों में बहुत दर्द रहता है, आचार्य जी क्या करें। अगर आपके भी घुटनों में दर्द रहता है तो आपको ये क्रियाएं नियमित रूप से करनी चाहिए जो हम आज के इस एपिसोड में कर रहे हैं। आप अपने जोड़ों की दर्द की समस्या को, अर्थराइटिस की प्रॉब्लम को बहुत आसानी से Goodbye कह सकते हैं अगर आप इन क्रियाओं का अभ्यास करें। साथ में जाने से पहले हमारे जो नुस्खे होंगे वो भी लेकर के जाइए ताकि आपके घुटनों का दर्द ठीक रहे। सबसे पहले अभ्यास के लिए हम इस प्रकार से पैरों को सामने फैला करके बैठते हैं। अगर किसी को कमर में दर्द की बहुत सीवियर प्रॉब्लम है और वो इस स्थिति में नहीं बैठ सकते तो लेट करके भी इन क्रियाओं का अभ्यास कर सकते हैं। पहले स्टेप में हम इस तरह से दाएं पैर को फोल्ड करते हैं और फिंगर्स को इंटरलॉक करके थाई के नीचे घुटने के पीछे की तरफ टिका देते हैं और यहाँ पर कमर सीधी करके बैठना और पैर को सीधा करना, बिल्कुल फोल्ड कर देना, सीधा करना, फोल्ड कर देना। दस बार हमें ऐसा करना है दाएं पैर से। उसके बाद हम पैर की स्थिति बदल लेते हैं, फिर हम दस बार इसे बाएं पैर से दोहराते हैं। पूरा सीधा करना, फोल्ड कर देना।
नॉर्मल ब्रीदिंग रखेंगे थ्रू आउट द प्रैक्टिस, लेकिन बहुत तेज़ तेज़ नहीं करेंगे, आराम आराम से करेंगे। ऐसा करने के बाद हाथों को पीछे टिकाना, शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ देंगे। दूसरे स्टेप में हम सर्कुलर मूवमेंट देते हैं, यानी इस ही स्थिति में पकड़ना और यहाँ से चक्राकार मूवमेंट देना। जितना बड़ा चक्र आप बना सकते हैं उतना बड़ा चक्र बनाने की कोशिश करना क्लॉकवाइज और फिर एंटी क्लॉकवाइज, दस दस बार क्लॉकवाइज, दस बार एंटी क्लॉकवाइज। फिर दूसरे पैर से इसी को दोहराना, पूरा क्लॉकवाइज मूवमेंट। आपको ऐसा करते समय घुटने से कड़कड़ की आवाज़ भी आ सकती है, क्योंकि आप बहुत समय बाद अपने घुटने को exercise दे रहे हैं, अपने घुटने को कसरत दे रहे हैं। दस दस बार दोनों तरफ से करना, हाथों को पीछे टिका देना, शरीर को ढीला छोड़ देना। दस दस बार इन दोनों क्रियाओं को आपको करना है और नियमित रूप से इसका अभ्यास करना है। साथ में अगर आपको घुटने के दर्द की समस्या है तो ये ज़रूर ध्यान रखें कि अपने आप को ओवर एक्सर्ट नहीं करना है। अगर वज़न बहुत ज़्यादा है तो पहले तो वज़न कम करिए, because knee is the first joint जो हमारे पूरे शरीर के वज़न को सहता है। अब अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा है तो घुटनों पर भी वो वज़न ज़्यादा पड़ता है, जिसके कारण घुटने दर्द करने लगते हैं। साथ में आप एक प्रयोग बहुत आसान सा कर सकते हैं कि एक कांच की शीशी लीजिए और उसके अंदर तिल का तेल लीजिए, थोड़ा सा कपूर लीजिए और कपूर को मैश करके पाउडर बना लीजिए। इस मैश्ड यानी पिसे हुए कपूर को इस तिल के तेल में डाल दीजिए और इस कांच की शीशी को टाइट बंद करके छः से सात घंटे तेज़ धूप में रखिए। ये आपका मसाज ऑयल तैयार हो जाएगा। रात को सोने से पहले आप थोड़ा सा ये तेल लीजिए और एंटी क्लॉकवाइज मसाज अपने घुटनों पर कीजिए, बहुत हल्के हाथ से, बहुत तेज़ तेज़ मसाज हमें नहीं करना है। एंटी क्लॉकवाइज यानी क्लॉकवाइज नहीं, एंटी क्लॉकवाइज इसको करेंगे। ओवरनाइट इसे लगा रहने दीजिए, सुबह जब आप नहाएंगे तो ये अपने आप साफ़ हो जाएगा। पानी खूब पीजिए, जितना हो सके रॉ फूड लीजिए, जैसे कि सैलड्स को अपनी डाइट में ऐड करिए, फ्रूट्स को अपनी डाइट में ऐड करिए और हमारा कार्यक्रम नियमित रूप से देखते रहिए।
Presenting the News app available on Google Play and App Store. Download it now.